हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ मनीश और आप सभी का स्वागत है मनीशास किचन में तो चलिए फिर दिवाली स्पेशल आज की ये टेस्टी और डिलिशस सी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं आप ये देखने से भी पता लगा सकते हैं कि ये कितनी टेस्टी कितनी यम्मी बन के रेड़ी होई है मैं आज आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ फ्रेश नारियल के लड़ू जो बहुत ही युनीक और बहुत अलग तरीके से में बनाने वाली हूँ पूरा वीदियो ज़रूर वाँच करें चलिये फिर शुरू करते हैं बनाना तो सबसे पहले मैंने यहां पर चार मीडियम साइज के नारियल को अच्छे तरीके से चील लिया और उसे बारिक बारिक कट करके और ब्लेंडिंग जार में अच्छे तरीके से फाइन यहाँ पे पीस लिया है और उसके बाद हम यहाँ पे ले लेंगे मैंने गैस पे चड़ा दी यह कड़ाई आप नौन स्टिक कड़ाई भी ले सकते हैं आपके पास जो कड़ाई हो और यहाँ फूल फैट मिल्क में यह इस्तमाल कर रहे हो एक लिटर आप चाहें तो बॉइल मिल्क का भीस्तमाल कर सकते हैं कुझकि हमें मुश्टली इसको बॉइल ही करना है और थोड़ा सा मैंने आपे पानी भी एट किया है ताकि दूद नीचे लगे नहीं और इसको अच्छे तरीके से हाथ से अच्छे तरीके से हिलाते वे इसको अच्छे से बॉइल करेंगे बार-बार आप दो-दो मिनट पे आप इसको बॉइल करते रहें बिना किसी प्रॉबलम के बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी बहुत ही रिफ्रेशिंग ये मिठाई बनके रेडी हो जाएगी इस तरीके से आप अच्छे तरीके से इसको कुक कर लीजिए तो ये आप देख सकते हैं इसमें बॉइल आना स्टार्ट होने वाला है तो मैं इसको बीच बीच में अच्छे तरीके से स्टर कर रही हूं ताकि दूद नीचे लगे नहीं तले में और यह आप देख सकते हैं, बहुत अच्छे तरीके से इसमें बॉइल आना स्टार्ट हो चुका है, आपको ये दूद को थोड़ा सा अच्छा थिक करना है, बहुत जादा भी आपको बहुत भी थिक नहीं करना है, बस जैसे हमने एक लिटर दूद लिया है, तो थ्री स्टीप है, दूद जल्दी थिक करने का, और बहुत जल्दी हो जाएगा ना बहुत जादा गाढ़ा होगा ना बहुत जादा पतला रहेगा, आप देख सकते हैं, तो दूद अच्छे से बॉल हो चुका है, तो अब हम यहां पर आट कर देंगे अपना नारियल को और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे, बिल्कुल, कंट्यूनेसली आप लेडल चलाते वे इसको मिक्स करिएगा, ताकि इसमें कोई भी लंप्स ना आए, तो यह आप देख सकते हैं, मैंने इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है, दो से तीन मिनट आपको भले लग जिससे बहुत ही अच्छा इलाई जी का रिफ्रेशिंग टेस्ट आएगा, लास्ट में आइड करने से उतना ज्यादा टेस्ट नहीं आता है, जितना स्टार्टिंग में आइड करने से आता है, तो यह मेरी सेकेंड टिप आप ध्यान रखिएगा, यहाँ पे मैं 240 अमल के अपने अनुसार जैसा आपको मिठा पसंद है कम या जादा उसी साब से आप ले सकते हैं, और इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया, और फिर से मैंने आधा कप चीनी मैंने आपे और एड की है, और दो टेबल स्पुन भरके मैंने आपे ले लिया है, मिल्क पाउडर आप करना चाते हैं, तो दूद की मलाई आप यहाँ पर आड कर सकते हैं, बिल्कुल ऑप्शनल है, और अगर आप नहीं आड करना चाते हैं, तो आप सक्प भी कर सकते हैं, बट आड करेंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा, और इसको कर लिजेए आपको 15-20 मिनट यहाँ पर लग जाएंगे आपको पेशेंस के साथ अच्छे से कुक करना है जितना आप अच्छे से कुक करेंगे उतना ही अच्छा लड़ू हमारा बनके रेडी होगा तो यह आप देख सकते हैं काफी मातरा में बहुत अच्छे तरीके से ठिक हो चुका है लेकिन अभी इसमें दू अटो चुके हैं और मैं विल्कुल इसको क scorp करते हुए मैं या पे इसको कुप कर रही है आप फ्लेम बीच बीच में हाइद कर सकते हैं मेडियम कर सकते हैं और लो कर सकते हैं अ हिसाब से दो-दो मिनट पर हमेशा हाई फ्लेम पर कोक ना करें वरना नीचे तले में लग सकता है लड़ू तो इस बात का ध्यान रखें यह देखिए पूरा अच्छे से यह थिक हो चुका है सारा दूद अच्छे से एब्जॉब हो चुका है नारियल में इस स्टेज तक लेडल से चलाते विन इसको थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे दो से तीन मिनट के लिए आप चाहें तो फैन में भी रख सकते हैं और यह देखिए थोड़ा सा मैने यहां पर पांच थंडा कर लिया अब मैंने ले ली यह यहां पर एक प्लेट और हम इसमें यहीं पर जमाने व देरी हूं हमारा most of the tip मैं यहां पे आड़ कर रही हूं दो टीस्पून घी और यह कच्छा घी आप एड़ करिएगा इससे बहुत अच्छी रिचनेस आजाएगी हमारी लड़ू में बहुत अच्छा शाइन आएगा बहुत टेस्टी बनेगा और चोटी-चोटी बातों काम ध इसको अच्छे से फैला लूंगी आप चाहें तो इसको अच्छे से फैलाने के बाद इस पर बदाम काजू कुछ भी अपने हिसाब के नट्स आप लगा सकते हैं और इसको फ्रिज में एक से दो घंटे के लिए सेट होने दीजिए अब बरफी की तरह शेप कट कर लीजिए इस तरीके से भी आप बना सकते हैं बट मैंने यहां पर एक घंटा रेस्ट पर रख दिया और यह देखिए कितने अच्छे तरीके से यहां पर बिल्कुल अच्छे से ड्राय हो चुका है अगर आपको लगे कि इसमें थोड़ा सा मॉइस्चर है तो यह सबसे मोस्ट इंपो लड़ू में और अच्छा टेस्ट आए तो यह देखिए और बस इसको ऐसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से और गोल गोल हम अपने अच्छे उल्कुल डिलीशियस से लड़ू बनाके रेडी कर लेंगे और अगर आप लड़ू नहीं बनाना चाहते तो आप इसको बरफी की श और आप देख सकते हैं कि देखने में कितना डिलीशियस कितना यम्मी लग रहा है और बाहर की मिलावट से भी बीकुल भी आप बचें और घर में फ्रेश बनाएं और आप देख सकते हैं कितना यह यम्मी लग रहा है देखने में आप चाहें तो ऐसे भी इसको सर्फ कर सकत उंगली की सायता से एक-एक बूंद यहाँ पे टच कर रही हूँ और यहाँ आप देख सकते हैं लड़ू के ओपर कितना अच्छा लग रहा है देखने में कितना डिलिशेस लग रहा है ऐसा लग रहा मार्केट से खरीद के लाया है बलकि मैं को उससे भी जादा अच्छा और ऐसे मैंने ग्रीन कलर ले लिया है फूड कलर और वो मैंने यहाँ पे एड कर दिया अगर आप एड ना करना चाहते हो कलर तो आप केसर के धागे को भी दू पसंद आया और फ्रेंड्स को प्लीज वीडियो को लाइक करेगा चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपने फ्रेंड्स एंड फैमली में शेयर करना मत भूलिएगा और अपने प्यारे प्यारे कॉमेंट्स में मुझे जरूर बताएगा कि आपको आज की रेसिपी कैसी लगी यह देखिया मैं आपको एक लड़ू तोड़के भी दिखा रही हूं कितना सॉफ्ट कितना मॉइस्ट बनके यह रेडी वाय आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट है और आप इसको इजीली पंदरा दिन के लिए फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी तो मिलती हूं मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू फो वाचिंग स्टे कनेक्टेड